आज हम डिस्कस करेंगे IOT-based एक प्रजेक्ट को, जिसमें हम एक energy meter हमने बनाया है, जो कि क्या करेगा आपकी energy को बताएगा कि आपकी कितने energy वहाँ पे घर पे consume हो रही है, इसके लिए हमने यहाँ पे एक auto transformer का use किया है, जिससे हम voltage को vary करेंगे, और blink app को मैंने यहाँ पे use किय जिसके थुरू हम energy meter को मतलब फूरी इसकी description को यहाँ पे check कर सकते हैं, और यह हमारा यहाँ पे सारा इसका setup है, तो हमने यहाँ पे CT use किया है, जिसकी ratio है 100 to 50 mA, यह का हमने यहाँ पे PT use किया है, potential transformer, voltage को measure करने के लिए, और यह है मेरा Wi-Fi module, इसको हमने यहाँ पे circuit मे सारे को और लोड पे हमने एक बल्लब को लगा रखा है यहाँ पे, तो आएए देखते हैं कि किस तरह से यह हमें इस iPhone पे यह सारी चीज हमें देखने को मिलेगी, चलिए स्टार करते हैं तो, देखिए यहाँ पे जैसे voltage को, इस voltage को मैं increase करूँगा, देखिए यहाँ पे यहाँ पे जैसे मैं voltage को increase कर रहा हूँ, यहाँ पे मुझे शो हो रहा है कि मेरी कितनी voltage इस बल्लब को मिल रही है, कितना यह क्रंट ले रहा है, और कितनी power मेरी total यहाँ पे consume हो रही है, और this is energy consume, जिससे कि आपका जो total bill लाता है in the kilowatt hour, यह आपका unit यहाँ बताता जाएगा कि कितनी कितना power का जो इस बल्लब को रहा है, यहाँ पे मेरी voltage को increase कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा है, तो देखिए इसका सबसे बड़ा IoT बेज़ लेको, इसलिए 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 का सबसे वड़ा फाइदा यह का इसलिए कि आप इसको डूनीय के किसी कोने में चले जाएं, आपको तो आपने घर पे बस ही system को लगाना है और आप बहीं से चेक कर सकते हैं कि मेरे घर पे कितना power consume हो रही है, कितने मेरे units बन रहे हैं, कितना मेरा बहां पे current flow कर रहा है, और कितनी हमारी गर की voltage है, आप देखेंगे यहां पर, जैसे ऐसे voltage को increase कर रहा हूं, मेरी voltage increase होती जा रही ह यही पे phone पे, तो यहां पे हमने blink app को use किया है, तो सबसे वड़ा फाइदा इसका यही है, कि आप कहीं से भी इसको check कर सकते हैं, अगर आपके घर पे कोई fault है, यह तब भी बता रहेगा कि कितना बहां पे current x crack होई चल रहा है, अगर आपने सारे system बन कर रहे हैं, तब भी य excessive current वहां पे flow कर रहा है, और कितनी power आपके घर पे total consume हो रही है, यह उसको भी यहां पे बता देगा, so this is the project, IoT based, thank you.